नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरी दोस्त उपस्थित हूं दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को ले करके जिहां दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कुछ ही दिनों में योन शमता को बढ़ा कर दुगना करने जिहां दोस्तों इसके लिए दस घरेलू उपाय यानि कि योन शमता कम होने के सबसे पहले कारणों पर ध्यान देते हैं दोस्तों और स्वास्थेकर खान पान जिहां दोस्तों और स्वास्थेकर खान पान अनहेल्दी फूड हैविट्स खान पान सेक्स की शक्ति योन शमता बढ़ाने में काफी महतोपून भूमी का निभाता है और स्वास्थेकर भोजन या अत्यधिक जंक फूड खाने से सरीर की सेक्स शम शमता प्रभावित होती है और वीरे स्त्राव में समस्या आती है ज्यादा दवाईयों का सेवन करने वाले पुरुष भी इस समस्या का शिकार होते हैं वो सेक्स करते वक्त काफी जल्दी ठक जाते हैं और उन्हें काफी पसीना भी आता है दवाईयां तभी लेनी चाहिए जो की घातक सिद्ध हो सकता है इसलिए पुरुषों के गुपतांगों तथा योंज एक्छा पर विपरित प्रभाव हो सकते हैं जिहां दोस्तों अगर आप कोई भी दवा ले लेते हैं तो आपको यह लोस होंगे धुम्रपान और शराब की लट जिहां दोस्तों सब्करिया करें कि जिस्से की सिक्स की शक्त ययनिकी यूशमादय है वियायाम न करने से शरीर में रख्त का संचार बढ़ता है यहां रख्त मनुष्य के कुतांगों में जाता है और उसके संतोष जन्वτα इरेक्षण में सभानेता करता इसे उसके विर्यकाश त्राव काफी अच्छे से होता है और संभोग की क्रिया भी लंबे समय तक चलती है दोस्तों ध्यान भटकना जहां दोस्तों जब कोई व्यक्ति अपने साथी और अपने सेक्स की एक्छा की और ध्यान नहीं दे पाता तो उसका ध्यान भटक जाता है जो कि उसके द्वारा की जाने वाली सिक्स की किरिया में साफ दिखता है भटके हुए मन की वज़े से फूरुष अच्छे से और्गेज्म नहीं कर पाते और बेचैन हो जाते हैं जिससे समय से पहले एजेक्यूलेशन का खत्रा रहता है और सिक्स काफी कम समय तक चलता है सिक्स की इक्छा नहोना शिग्र पतन कमजोरी ज्यादा देर तक सिक्स नहीं कर भना नपून सकता के उपचार के लिए जरूरी और शदी है सो ग्राम जैतुन का तेल या तील जिहां दोस्तों अगर जैतुन का ओईल ना मिले तो तील का तेल ले लीजिए और मालकंगनी ओईल जिहां दोस्तों मालकंगनी ओयल किसी भी सौप से जाकर के ले लीजे आप क्या करना है आपको कि जैतून के तेल और मालकंगनी ओयल को मिक्स कर लेना है दोस्तों दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजे बराबर मातरा में मिला करके और इन्हें गर्म कर देजिए इसके बाद आपको अपने गुपतांगों की मलिश करनी है ओयल से कई बार होता क्या है दोस्तों कि हमारे अंगों में या जननांगों में बलड का प्रवाह जो है वो सही नहीं रह पाता है तो मलिश करने से बलड का प्रवाह सही हो जाता है दोस्तों तो आपकी समस्याएं खतम हो जाती है सारी इसके अलावा दूसरी जो और शदी है इसके लिए दोस्तों वो है 200 ग्राम कच्चा लहसुन और उसमें 250 ग्राम शेहद मिक्स कर लीजे आप अब इसे एक शीशी में बंद कर दीजे साथ दिन तक आप किसी अनाज के अंदर डाल दें उसे जी हाँ जिस शीशी में आपने रख रखा है इसके मिष्रण को उसमें क्या करना है आपको कि साथ दिनों तक लहसुन को झिला आपने उसको कट-कट-कट करके छोटा किया आपने उसे डाल दिया शहद में आपने फिर उसे आप छोड़ दीजिए शिशी में डाल करके किसी अनाज के अंदर चावल हो या गेहू हो उसके अंदर ढख के रख दीजिए साथ दिनों तक साथ दिन बाद उसे बाहर निकाल लिए एक चमच हर रोज खाईए इसे और उपर से एक गिलास दूद पी लिजे दोस्तों आपको बेहदलाव कारी सावित होगा आपके लिए और आप कान तिवान और इसके साथ साथ मुख्य रूप से आप सेक्सुल समस्याओं से निजात पाएंगे इन आउश्रधियों के सेवन से दोस्तों अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे ऐसी ही कुछ एक महत्वपून जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों